हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं railway ALP and NTPC से संबंधित रेलवे के जितने भी एस्पायरेंट्स हैं उन एस्पायरेंट्स के मन में आ रहे कुछ इंपॉर्टेंट सवाल के बारे में, क्योंकि ये सवाल बहुत ही ज़्यादा जेन्युइन है और रेलवे को बिल्कुल रेलवे के इन स्टूडेंट्स के सवालों का जवाब अति शीघ्र देना चाहिए। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी स्टूडेंट के लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि जैसा कि आप सभी स्टूडेंट को पता है कि रेलवे एएलपी की जो वैकेंसी है वो थ्री टाइम्स लगभग बढ़ चुकी है, छः हज़ार से बढ़कर के लगभग अठारह हज़ार हो चुकी है और रेलवे टेक्नीशियन की भर्ती बढ़ाने की मांग को लेकर के भी लगातार हम लोग प्रयासरत है। लेकिन इसी बीच सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ है तो उसमें से एक सीट आपको पक्का करना है और आपको अपना एक सीट सिलेक्शन लेना है। और आपको पता होगा कि ऑल इंडिया लेवल के जितने भी स्टूडेंट हैं सभी student text book L text book pass pro को परचेज करके ऑल इंडिया लेवल पर मॉक टेस्ट लगा रहे हैं और अपने आप को ऑल इंडिया लेवल पे जज कर रहे हैं। अभी तक आपने text book L text book pass pro को परचेज नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके हमारा कूपन कोड है UMANG10, इसको आप जैसे ही अप्लाई करिएगा आप लोग टेक्स्ट बुक के लिए टेक्स्ट बुक पास प्रो को परचेज कर पाएंगे मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में। वीडियो को स्टार्ट करने के लिए हम लोग आ चुके हैं रेलवे के द्वारा रेलवे की एएलपी की भर्ती से संबंधित जो नोटिस जारी किया गया था 4 जुलाई 2024 को, इसी नोटिस के ऊपर यहाँ पे आ चुके हैं। ये देखिएगा, ये नोटिस आप लोग का 4 जुलाई 2024 का है। यहाँ पे एक पर्टिकुलर पॉइंट का जिक्र किया गया था कि वेबसाइट पर जो है आरआरबी मॉडिफिकेशन का जो लिंक है वो शीघ्र ही लाइव कर दी जाएगी। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, आज लगभग लगभग आप लोगों का सत्रह जुलाई दो हज़ार चौबीस है। अभी तक आज लगभग बारह दिन से भी ज़्यादा का समय बीत चुका है और शीघ्र का मतलब कहां से बारह दिन से होता है ये किसी भी स्टूडेंट को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। शीघ्र का मतलब स्टूडेंट एक दिन समझ रहे थे, दो दिन समझ रहे थे, मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक सप्ताह समझ रहे थे, यानी कि चार तारीख में सात दिन जोड़ भी दे ग्यारह तारीख, लेकिन यहाँ पे लगभग लगभग दो सप्ताह का समय बीत चुका है और रेलवे का ये शीघ्र का जो समय है ये समाप्त ही नहीं हो रहा है। आप सभी स्टूडेंट को पता होगा कि Umang Study का बहुत ही पुराना इतिहास रहा है कि Umang Study नोटिफिकेशन आने के बाद, नोटिस आने के बाद अपडेट देने से ज़्यादा बिलीव रखती है, अपडेट ला करके उसको अपडेट देने में स्टूडेंट को। इसलिए हम लोगों ने सीधा सीधा रेलवे मंत्री जी से सवाल पूछा है। यह आप सभी स्टूडेंट के सामने ट्वीट है। दिनांक चार जुलाई दो हज़ार चौबीस को रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा नोटिस जारी करके यह जानकारी दिया गया कि हैशटैग आरआरबी मॉडिफाई करने का लिंक शीघ्र ही लाइव होगा। आज पूरे बारह दिन बीत चुके हैं और वह शीघ्र समय अभी तक नहीं आया है। वह शीघ्र समय कब आएगा? माननीय रेलवे मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी, यहाँ पे हमने रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव जी को भी टैग किया है और यहाँ पे railway minister, ministry of railway को भी टैग किया है। यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट के मन में कुछ सवाल आ सकते हैं कि सर ऐसे ट्वीट तो आपके तरफ से दिन भर में एक दो नहीं बल्कि सौ दो सौ भी ट्वीट कर दिए जाते हैं, तो आपके एक दो ट्वीट से क्या ही फर्क पड़ता है। देखिए, मेरे एक दो ट्वीट से मैं मानता हूं कि फर्क नहीं पड़ता होगा, परंतु आप जैसे स्टूडेंट जब इस वीडियो को देखते हैं और देखने के बाद इस ट्वीट को जाकर के रीट्वीट करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इस ट्वीट पे कमेंट करते हैं तो डेफिनेटली हमारी बात रेलवे मंत्रालय तक पहुंचती है और रेलवे मंत्रालय को इन सब चीज़ों के ऊपर ज़रूर विचार करना पड़ेगा कि नोटिस में जो हम लोग आखिर शीघ्र लिख देते हैं उसके बाद हम लोग आखिर लिंक स्टूडेंट्स को क्यों नहीं देते हैं।
और हमारी बात यदि रेलवे मंत्रालय तक पहुंचती है तो मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द आप सभी स्टूडेंट को modification link देखने को मिल जाएगा। इसलिए सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट होगा कि आप लोग हाथ पे हाथ धरे बिल्कुल भी नहीं बैठे रहिए। मैं मानता हूं कि आप लोग सभी स्टूडेंट पढ़ाई में बहुत ज़्यादा व्यस्त हैं, लेकिन एक ट्वीट कम से कम आप लोग रेलवे मंत्रालय को टैग करके, रेलवे मंत्री जी को टैग करके अवश्य करिए और उनसे पूछिए कि जो शीघ्र कहा गया था आखिर वो शीघ्र modification link हमें कब दिया जाएगा। क्योंकि एएलपी का जो टेंटेटिव टाइमलाइन टाइमलाइन है इसको आप लोग देखेंगे तो इसके बारे में बताया गया था कि सीबीटी वन का जो एक्सपेक्टेड मतलब कि एग्जामिनेशन शेड्यूल होने वाला वो होने वाला आप लोग का जून से लेकर के अगस्त 2024। और आपको पता होगा कि आधा जुलाई बीत चुका है, लगभग आज आप लोग का 17 जुलाई है और अभी तक आप लोग को modification link भी नहीं दिया गया है। 10 दिन तक आप लोग को modification link दिया जाएगा, यानी कि अगस्त आप लोग का समाप्त हो जाएगा, उसके बावजूद भी आप लोग को परीक्षा स्टार्ट नहीं हो पाएगी। तो जब तक पहले की प्रक्रिया पूरी नहीं होगी आगे की प्रक्रिया स्टार्ट नहीं हो पाएगी। और रेलवे का काम करने का तरीका से आप सभी स्टूडेंट लोग बहुत ही ज़्यादा और भली भांति अवगत हैं कि आप सभी स्टूडेंट को कितना ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है हर एक छोटी छोटी कार्यों को रेलवे से करवाने के लिए। नेक्स्ट जो बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट के लगातार हमारे पास सवाल आ रहे हैं वो ntpc की वैकेंसी को लेकर के है, क्योंकि रेलवे की तरफ से जो कैलेंडर जारी किया गया था इसमें कहा गया था कि जुलाई से सितंबर के बीच में ntpc का आप लोग का लेवल फोर फाइव सिक्स का भी वैकेंसी जारी हो जाएगा, लेवल टू थ्री का भी जारी हो जाएगा, जूनियर इंजीनियर का भी जारी हो जाएगा और पारा मेडिकल का भी जारी हो जाएगा। तो इसमें से जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर वैकेंसी है वो ntpc का वैकेंसी है। स्टूडेंट जानना चाह रहे हैं कि सर आधा जुलाई बीत चुका है, आखिर अभी तक ntpc का वैकेंसी से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई खोज खबर क्यों नहीं है। इसके ऊपर भी Umang Study का ऑफिशियल हैंडल से हम लोगों ने ट्वीट कर दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने ये ट्वीट है। माननीय रेलवे मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी, रेलवे मंत्रालय के द्वारा कैलेंडर जारी करके बताया गया था कि रेलवे ntpc, जूनियर इंजीनियर तथा पारामेडिकल की भर्तियां जुलाई से सितंबर के बीच में जारी की जाएगी। आधा जुलाई बीत चुका है, अभी तक कोई अपडेट नहीं है। क्या हमें सितंबर अंत तक इंतजार करना है? तो ये जितने भी ट्वीट्स आपने सभी स्टूडेंट ने देखे हैं, ये हमारा प्रयास है और हमारा स्लोगन है, हमारे हाथ में प्रयास है परिणाम नहीं। परंतु विडंबना यह है कि लोग परिणाम देखना पसंद करते हैं, प्रयास नहीं। हो सकता है इस वीडियो के बाद बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स कमेंट करेंगे, सर आपने हमारा पूरा का पूरा छः मिनट का टाइम खराब कर दिया, आपने जो है सो कि कुछ भी ऑफिशियल अपडेट नहीं दिया है, एक भी नोटिस नहीं आई है, आपने बस केवल और केवल मेरा टाइम खराब किया है। लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा भली भांति पता है कि रेलवे से किस तरीके से काम करवाना है। तो मुझे उम्मीद है कि सभी स्टूडेंट मेरा साथ देंगे और कम से कम एक ट्वीट रेलवे मंत्रालय को टैग करके, रेलवे मंत्री जी को टैग करके आप अपना सवाल रेलवे मंत्री जी से जरूर पूछेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।